अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, बरसात के मौसम में भुट्टे बहुत ज़्यादा बाज़ार में आते हैं कौन, तो आपने हमेशा ठेले वाले से या फिर दुकान में आपने ज़रूर खाई होगी ऐसी crispy corn. तो इसे हम घर में भी बना सकते हैं सेम उसी तरीके से, एकदम क्रिस्पी बनेगी और बहुत टेस्टी बनती है। और इसे ये बहुत ही हेल्दी भी है। इसे आप चाट के तौर पर बच्चों को बना कर दें और बच्चों को ये टिफ़िन में भी आप रख कर दे सकते हैं, एज ए स्टार्टर आप इसे बना सकते हैं। चलिए देख लेते हैं इसका बनाने का तरीका। तो मैंने यहाँ पर दो कप कॉर्न ले ली है, तो इस तरह से बाज़ार में मिल जाती है। अगर आप भुट्टा लाएँ तो भुट्टे से भी आप इसे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे कढ़ाई में डाल दिया है। एक से डेढ़ गिलास हमने इसमें पानी डालना है कि ये अच्छे से इसमें डूब जाए कॉर्न जो हमारा है। और इसमें थोड़ा सा नमक भी डालेंगे कि बॉईल होते वक्त इसमें हल्का सा नमक भी, इस नमक का भी टेस्ट इसमें आ जाए। और इसे हमने बॉईल होने देना है। इसी तरह से ओपन में हमने इसे बॉईल होने देना है। और ये अभी देखिए इस तरह से एकदम पुचके से रहते हैं, लेकिन जैसे जैसे ये बॉईल होंगे ना तो एकदम फूल जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमें इसे कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए इसी तरह से हाई फ्लेम पर बॉईल करना है। और ये देखिए धीरे धीरे आप देखेंगे ना कि ये बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं। इस तरह से फूल जाएंगे और पाँच मिनट के लिए हमने इसे बॉईल करना है। अब हम क्या करेंगे, हमारे जो है ना कॉर्न अच्छे से बॉईल हो गए हैं, फूल कर ऊपर आ गए हैं। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और सारे कॉर्न को हमने निकाल लेना है, छान लेना है। और एक छलनी में इसे हम निकालेंगे कि इसमें जो पानी है उसका ड्रेन हो जाए। तो सारे कॉर्न को निकाल के हमने एक छलनी में रख लेना है और इसे हल्के से हवा लगने देनी है। और जब ये हल्के हल्के ठंडे हो जाएंगे ना तब इसे हमने क्या करना है, एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो ये हल्के से ठंडे हो गए हैं, बहुत ज़्यादा ठंडे नहीं हुए हैं, हल्का हल्का गर्म भी है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच मैदा। तो इसे क्रिस्पी बनाने के लिए हमने इसमें मैदा और कॉर्नफ्लोर डालना होता है। तो दो चम्मच हम इसमें मैदा डालेंगे और दो चम्मच हमने इसमें कॉर्नफ्लोर डालना है। और थोड़ा सा हम इसमें नमक भी डालेंगे। कॉर्न को बॉईल करते वक्त हमने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया था और यहाँ पर हमने जो मैदा और कॉर्नफ्लोर डाला है उसके लिए हमने बहुत थोड़ा सा यहाँ पर नमक ऐड कर देना है। ठीक है, तो फिर अब हमें इसे इस तरह से उछालना है। हाथों से भी आप इसे मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको यही कहूँगी कि आप इस तरह से करेंगे ना तो बहुत अच्छे से होगा, आपके हाथ भी नहीं ख़राब होंगे और ये बहुत ही अच्छे से इस पर कोट हो जाएंगे। और ये देखिए नीचे थोड़ा थोड़ा सा आटा है अभी नीचे, तो यहाँ पर देखिए अभी इसमें अभी पूरी तरह से कोट नहीं हुआ है ये, तो इसमें हमने थोड़ा सा हल्का सा छींटा मारना है पानी का और फिर हमने इस पर दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालना है। दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे और फिर से हमने इसी तरह से उछालना है इसे। इस तरीके से ना हमने दो तीन बार करना है। इससे क्या होगा ना, अच्छी सी मोटी सी कोटिंग आ जाएगी इस पर कॉर्न पर, तो इससे बहुत ही अच्छी क्रिस्पी बनेंगे जब हम इसे फ्राई करेंगे तो। और देखिए इसे मैंने अच्छे से देखिए मिला लिया है, मिक्स कर लिया है इसी तरीके से। और मैं आपको एक कॉर्न उठा के बताती हूँ, देखिए कितना अच्छे से कोट हो गया है ये। तो इसी तरीके का हमें चाहिए। तो ये देखिए ऊपर के जो कॉर्न है वो अच्छे से कोट हो गए हैं आटे से। अभी हम नीचे का भी चेक कर लेते हैं कि नीचे के भी अच्छे से चिपके हैं कि नहीं आटे के साथ में। तो नीचे का थोड़ा सा हमें सादा दिख रहा है, तो थोड़ा सा इस पर कॉर्नफ्लोर और डालेंगे और फिर उसी तरीके से हमने मिक्स कर लेना है।
तो सब तरफ जब ये अच्छे से हो जाएंगे ना, अच्छे से कोट हो जाएंगे, तब हमने हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से एक छलनी में निकालेंगे। चम्मच की मदद से इस तरह से छलनी में निकालेंगे और इसमें जो थोड़ा बहुत आटा होगा वो उसे हमने निकाल देना है, वरना ये हम कढ़ाई में जब फ्राई करेंगे ना तो आटा भी साथ में जलने लगेगा, नीचे बैठ जाएगा जाकर। तो यहाँ पर हमने क्या करना है, इसमें आधा निकालेंगे और इसे हमने इस तरह से हल्का सा छान लेना है। तो जो ज़्यादा होगा आटा जो होगा वो निकल जाएगा इसमें से। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल को गर्म कर लिया है और तेल को हमने मीडियम टू लो फ्लेम रखना है। मीडियम टू लो फ्लेम पर हमने इसे फ्राई करना है और मैं इसे दो बार में फ्राई करने वाली हूँ। इसे हमने चम्मच बिल्कुल नहीं लगाना है, इसी तरीके से हमने हाथों से इसे कर लेना है। इसे हम ना मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे और ऊपर से थोड़ा ढक्कन ढक देंगे इस पर हम और थोड़ा सा खुला रखेंगे एक साइड से। आ, क्या होता है ना कि जब फ्राई होते हैं ना तो उछलते हैं और उछल कर हमारे चेहरे पर ना आ जाए, इसके लिए हमने इसे थोड़ा सा ढक देना है। बस देखिए इस तरह से ना ऊपर आने लगेंगे, जैसे जैसे फ्राई होंगे ना ऊपर आने लगेंगे। तो एक से दो बार इसे हमने चला लेना है, इसे चला लेंगे। मैंने इसे एक दो बार ढक्कन हटाकर मैंने इसे देखा था, ये बिल्कुल भी नहीं उड़ रहे थे, बहुत अच्छे से फ्राई हो रहे थे ये। तो अब हमने क्या करना है, ये अच्छे से देखिए ऊपर आ गए हैं सब। अब हम क्या करेंगे ना, हाई मीडियम फ्लेम पर मैंने इसे दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब मैं इसे ना क्या करूँगी, हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करूँगी कि अच्छी क्रिस्पी हो जाए और इसका अच्छा सा कलर भी आ जाए। तो अब मैं इसे हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी। टोटल हमें यहाँ पर चार से पाँच मिनट लग जाते हैं फ्राई होने को। और बस अब इसे निकाल लेंगे हम, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, वरना क्या होगा ना, ये इसका कलर चेंज हो जाएगा, जल जाएगा। वैसे हमें नहीं चाहिए जला हुआ, तो हम इसे निकाल लेते हैं। इसी तरह से जाली में निकाल लेंगे और इसे इसी तरीके से हमने एक छलनी में रख देना है कि इसमें जो ऑयल हो तो वो ऑयल निथर जाए। अब यहाँ पर देखिए मैंने दो बार में इसे फ्राई कर लिया है। इसे अब इसी तरह भी आप खा सकते हैं, लेकिन मैं इसे चाट बना रही हूँ तो इसमें मैं थोड़े से इसमें आ, मसाले भी ऐड करूँगी। तो मैंने यहाँ पर आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल दिया है, आधा चम्मच चाट मसाला डाल दिया है और आधा चम्मच ही मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। और दो हरी मिर्चों को बारीक कट करके डाल देंगे और हरा धनिया ऊपर से डाल देंगे। और इसके साथ मैं इसमें आधा चम्मच पाउडर शुगर भी डाल रही हूँ, शक्कर का पाउडर। और इसे हमने अब क्या करना है, इस तरह से फिर से मिक्स कर लेना है। हाथ नहीं लगाएंगे हम, इसी तरीके से मिक्स करेंगे, बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है। सब तरफ से इसी तरह से हमने मिक्स कर लेना है। तो ये सब जो मसाले हमने डाले हैं ना, इसकी वजह से ना ये चाट हमारी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। ये इतनी टेस्टी बनेगी ना कि आप जितनी भी बनाएंगे ना कम पड़ जाएगी, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स ये हेल्दी भी बहुत है, तो आप इसे शाम के नाश्ते में बनाएं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और ये दुकान से भी अच्छे आपको लगेंगे। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो फ्रेंड्स उम्मीद है रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना न्यू अपडेट्स के लिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।